वेल्कूम् डॉ आवर चैनल ओडिसे एक्स्टोरीस तैंक्यो फॉर योर सपोर्ट जिदी देखेवाई यार जो फास्ट पार्ट वीडियो एला आपनमाने बहुती सपोर्ट देलाएं कोमेंट सेक्शन ने मेंशन गरेले कि नाई आपनों गरोई पार्ट टू भी अना जाओ तो सेथी बाइं ये यार पार्ट टू आने लिए यार पूरा टोटल जो थे आमें पूरा टोटल उपरे जो मोडन हिस्ट्री रो जहाबी अच्छी ताको कम्प्लीट करिवा ये वल्यों आबरे क्लासेस करों दू आण निहादि आबरे सपोर्ट क मोडन हिस्ट्री स्पेस्याली फॉर जिरी रेख्याओ पीएसी एएसो आण किछी सिलेक्टेड कोस्चिन जोवडी को निहाति आबरे आपण माने को पाईं बहुदी हेल्फुल लोईवा जोदि आपण माने प्रिपारेशन कोर सुन्दी ताले चोर्चोडी इंसोडाको नि पूरा बेसिक चुने के आडवांच लेवल पर जन्द को सुन्द को कवर अब करिवो नेठी आपण माने बहलाच जानी रोखंदू येस जो मने आमरो क्लासेज आइंड येस स्पेसल क्लासेज देख्याओ चाहूं सुन्दी और इकडे मेरे आपण माने पाई पाई परे आ बैस्कोर्सेज रोची एसो पाई देखी रोखंदू फांडीशन कोर्स चारिड आपण मार चाली ची दें तास जदा में जी देख्याओ अन्गोइंग फास्ट्रैक बैस्कोर्सेज भी मधिया आपण पाई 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 परी बे तो जित्तवली भी सस्क्राइब करीबे कोड़ यूज कोरी वे अमियो टेन अंड इत्रे आपड़ माने जानी रखन्तु आपड़ माने को पाइं जो सुब ग्लासेज प्रवाइड करा जिवो इत्रे मुँँ आपड़ों को सबु पीडिएफ्स अंड सबु नोट्स प्रवाइड कर देभी मुँद्धे मेसेज करिये 9090019332 को जोदी आपड़ माने प्लॉस कोड यूज कोर संदी देन मुँँ मोँ परसनल गाइडेंस आपड़ माने को सबुद्धे निया द्यावरे से आर गोरी भी सबुद्धे नोट्स प्रवाइड प्रिपार कर संदी तो लास्ट आमें 45 नंबर कोसिन ने चाड़ी थिले आज 46 नंबर कोसिन देखिबा फ्रम हुई चिय डिड द बिर्टी स्टार्ट स्ट्राइकिंग इंडियान्स कोईन वीद पोट्रेट अब द बिर्टी स्कींग केब इंडियान्स जिदी देखिबा वाज जो रही तिला बिर्टी सर्श मने टंक कर जिदी रिखे जो कोईन तिला तो सिथिरे नीजो बिर्टी स्कींग कर मुहर रोखी तिले तो यह हुची 800.30 इन 1835 द बिर्टी स्टार्टेर श्राइकिंग इंडियान कोईन्स वीज पोट्रे 25 हाड़े एस आमें जिदी देखिया फिजी विल्यम फोर दा यहस ऑन दो यहस अब्जर्व एन द वैल्यू अफ रिजर्व इन इंग्लीज और पर्शियन दो कोईन इसूद आप्टर एटेन पर्टी बोर दो पोट्रेट आप क्वीन विक्टुरिया निठी आमें जिदी द आइंगें ग्रीन विक्टुरिया अजूम द टाइटल आप देप्रेस अप इंडिया और यहाँ त्राइच प्रणा में जिदी देखिया ब्रिटिस अज को द्वारा करा जाईची अधाको अमें जिदी देखिया निहां थिया बरे आमरा रा वाइट टाउन को आजाउची देखिये रखंदु वाइट टाउन को दा जिदी देखिया अधरकार याटं भुजय दरकार जिते अपने को पाया आच्वुची देखिया ब्रुजय देखिया जिबाँ द आमरासी जिवा सेंट जोर्ज मद्रास रहे इतला शी राइट अंची निया ए त्या बरे सेंट ज जो टाग वाइट टाउन को आजाओ चे अन आको आपने मी देखी परिबे फोट प्रोवाइड दो इंपरियोस फूर्जर सट्रिल्में अंट रिदिंग अक्तिविटी तो बेसिकली आमें कोई परिबा यह सेंट जोर्ज जो माडरा सती तिति ला तक वे मने कौन को तिले न य निहातिया आपरे आमर वाइट टाउन को आजाओ तेला चोट शोड़ी इंसोड़ा बड़ी इंपर्टांट वान एक वड़ा को जित्त वड़ा आपडवान में मेंसंद कोर सुने नेक्स्ट वन वू वास दा फाउंडर फाउंडर आप दर रियों प्रेसिदेंशी कोलेज प्रेसिदेंशी कोलेज या में कोही परिवा हिंदु कोलेज रो जो दीखे फाउंडर हे ले तो यह आपन भलाच मने रखंदू राजा रामुन राय इनिशाली इस्टाबलीच द निहातिया आबरे महा पाठ शाला विंग अफ हिंदु कोलेज इड़ा रेसिदेंशी अब्जेक्टेड इंक्लूडिंग सथी, कास्ट रिजिडिटी, पोलिगामी और चाइल्ड मेरीज रिलेटेड द फास्ट अल हिंदी निउस्पेपर भलाच मने रखंदू कोश्ची नहीं कोट आपनों पाइं इन्फरमेशन होची द फास्ट अल हिंदी निउस्पेपर दा उद्धन्त मार्तंद कथा जदी देखिवा, या पन भलाच जानी रखंदू पंडिक जुगल कुषर सुखला वस द एडिटर अल हिंदी निउस्पेपर उद्धन्त मार्तंद पॉब्लीज रूम कानपूर इन्फेपर इन्फेपर वस स्टाटेड अन में तॉन्टी इन्ट कथा जदी देखिवा, तार में नम तौ रफॉम इसलाम, तो अपोस इंग्लिस एडिगेशन, तो को औरता गल्राप्रे इन्फेपर इंट्थिक जदी इन्फेपर इन्फेपर इस्टिक इन्फेपर इन्फेग्सेब्टी ढाइं अहीं सिस्टीग स्टीक वाइ मोहमाध कॉस आमें ज़दी दिख्या ना तो भी यह इंग थी ले आमें ज़दी दिख्या तब सोड़ा पड़ोल से जानी रुखंदू निजाम उद्दुल्ला नवाब अफ बेंगल वेंगल वेंद दिवानी अफ बेंगल बिहार और उडिशा रो आमें कोई परिवा ग्रांटेट दिवानी राइट इस्ट इंडिया कोंपणी वेंद दिख्या दिख्या तब सोड़ोल से ज़दी दिख्या ना तो भी यह इंग 1840 अटरोस्ट चारीशरे इडिन गाँडेन को राई थे ला इत्ला इत्व अफर दो नेम अफ़ ए सिस्टर अफ दो गवर्नर जेनल अपिंड़ फू वास दो गवर्नर जेनल एडिया अपननों जानी रख होंद उट्रोस्टारीशरे जो इडिन गाँडेन को रेटला से Lord Auckland desired to create a circus and garden, a blazer ground with an oblong tank in center, which laid out to the side. This is actually named Auckland Circus Garden, then Tankara, sister's name is Eden Garden. Who among the following was the author of drama Nilodharpon. Nilodharpon Indigo Revolt ko portrait korea paein, ye aapano bhalocha jani rakhandu, samashte aapano maane jani bithi be, dhinabandhu Mitra is right answer. Yes, Literary Circle of the Bengal by his most notable play Nilodharpon in 1860. It was published from Dhaka and soon after its publication, it ignited a major argument in the newspaper. Who was the, sorry, what was the real number of prisoner who died in black hole tragedy, according to the available reports? Report on Mr. Ramazidi, the black hole tragedy, what was the real number of prisoner? केते जना प्रिजनर थीले, जो माननको black hole tragedy राय में जिदी दी देखेया रुखे छेले, ये आमें इदावन रोटे थी जला, तो ये हुचन दी 146, according to available report, वास 146, सोहे च्वायल इस जना, the black hole of Kolkata, येस वाजे टॉंगेन इन कुनिया इंडिया, कुका मुम्मेंट वाज ऑर्गानाइजड, कुका मुम्मेंट आमें जोड़ी देखेया हुँ जिबा, ये पंजाब, उत्तरव्रदैस, बिहार या महारास्ट्रो, बला से मने रखूंद, येस आमेरा पंजाब, अभर्थरू दो ब्रिटिश रूल इन पंजाब, कुका मुम्मेंट कुथा जोड़ी देखेबा, ये पंजाब रे आपन करो येस इनिसेट करा जाए थे लाएंड, आको आपन निहाती आपरे भला से भुजी रखिया, ये दरकार जेत्वला इथे आपन को दोची, दो बिगिनिंग आप सीख मुनार्शियल, एदे आमें कोहिब भरिवा, अच्छनल प्राइड बोन अन मिलिटरी ग्लोरी अन प्लिटिकल पावर, इस मोमें च्छोले रिलीजिजन प्लिएएड औरी पोस आप सिंपल इविंग, ये रख आपन जाब काहिएंट प्राइड बिगिनिगोल इएडिकली इखिवा, अच्छनल प्राइड, गाइडलाइन वाज एस्टाबिलिस्मेंट को रायतला यूरोपियन गाइडलाइन उन्च अरे तोसे बैंक रो जोदी रेखिवा ना कोण थिला बॉल्लाचे मने रखोंदू वो दी बढ़िया दित्तो यह उची बैंक ओफ हिंदूस्तान ओगें The first financial bank under European guidelines was established in India in 1770 in Kolkata by Alexander and Coop and his company. The origin of western type commercial banking in India dates back in 18th century. The story of banking starred from Bank of Hindustan established in 1770 and it was the first bank at Kolkata under the European management. In 1786, Garden General Bank of India was set up since Kolkata was the most active trading port in India mainly due to the trade of British Empire. It became a banking center भाबरी भी इथिला. Bank of Hindustan Who signed the Treaty of Pune in 30th June 1817 दे गन्दू, 870 रे, Treaty of Pune, दोलच राओ या बाजी राओ या अपा साहिब या मलार राओ होलकर ध्यान रोखिवे, जेत्वला इथिया में कोही परिवा, इंपोर्टन वान, आमरो ट्रीटी ओपुन्य को था जुरिया शिवा त बाजी राओ टू बाजी राओ टू, बाजी राओ टू, साइन्द ट्रीटी ओ पुन्य इन 13th June 1817 Pesua Bajirav too, wanted to become the head of the Maratha Confederacy, but he wanted to freedom from British control, Chief Minister Timbukhavaji encouraged him on the advice of the company, yes, the Geekwar sent him Prime Minister Gandharsustri to negotiate with the Pesua, but later asked the Pesua to hand over Timbukhavaji, पेश्वा जैंटेंडे वर्ट मिनिस्टर पुने कुछ गिवाः जाहिए जाहिए जोड़ा जाहिए गुद्यूर्बॉ प्रितरीशन थेयरी इन फिलेशनल ट्रीशिंट आपन अबलाश मने रोखंथ जित्व एडर्ट को सिंदू चि हमेख को बरिवाल लॉड मैखलें ओके ये समय को ही बरिवाल नूट तो बरिटीश प्रिटीज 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 विदान तो एड्टीज दाउवर्न फिल्ट्रेसन थूरी आफ आम आ में ये ग्याय थे lorry फोलीं फेलीар पवसे सटों फेल्टीरा आम उन्हिके घक Спर ऋडिया इंडीया विच्छा वर्लोइन गौवर्णर जनल बाज कंbourg माशर्वेंट वीड आरभिघ पर्सियान बेंगल तेकिर खांतु, वीच अब फॉलूइंग गवर्नर जेर्नल वास को सर्वेंग विद एरबिक, पर्सियन औरमकोई परेप बेंगली, तो सीय हुशं दि वारा इन थे जो फास्ट आशिधिले. जी वाज गिफ्टेट पर्सनलिट एंडूर्ट रिटिट लें गेव एंकुरेज़ अपर्चुनिट टो लॉर्न लंग्विज विए पर्सियान अद देफलोप ओरिंटल टेस्सिंच इस कॉंसिज इंडियन कुल्चर अस्ट बेसिक फर साउंड इंडियन अडिमिस्टर्स आमें कोई परिवाब ब्रिटिस परलेमेंटर अंडर गुगल आपरें वीच अब फोलोईंग फाउंडेड दा आत्मियों सभा अत्मियों सभा अत्मियों सभा गोता जदी देखिवा इंडूडा भलोस आपनमाने बुजीरों खिया दरकाय जितवला अपनूंग दूची य तुफाथ उल आमें जिदी देखिवा निया इतार मोधिन ए ट्राक्ट रिटिन बाई राम मोहन राय यह आमें कोही परिवा यह तुफाथ उल मोधिन यह पनम बलोच मने रोकंदू यह थिला फास्ट्राग एगनेस अडिलोटरी यह बिलिव दान प्रेयर्स, मेडिटेशन अमेरिगादिंग उपनिशद वयर विफ फॉर्म्स अफोर्षिव और नो ग्रिवन इमेज़ प्रेयर्स, स्ट्रॉक्चर और स्क्लॉप्चर, कार्भीं, पैंटिंग, पिक्चर और प्रोट्रेट्ट, यह वर वे अलावड इन तुफाइटी बिलिदी दॉस प्रोक्लेमिं उपोजेशन तो अडिल्टरी और मेनिंग्लाइस रिचूल्स, ग्रामुन ना इंग थला, भाई वीच अफोल्विंग आट, वस दो बोड और पॉन्ट्रोल क्रिएटर, देखिर हों दू, बिटिस गवर्मेंट को चले आपाएं, वोड़ बोड और पॉन्रोल इस्टाबिस करा जाई थिला, ये रेगुलेटिंग आट, पीक आट, चाटर आट 13, चाटर आट 33, ये कोसिन उड़ा बहुत इंपोटन, डिरेट कोसिन असी था, बोड और पॉन्रोल क्रिएट करा जाई थिला, जोसी जोसी 1784, पीट्स इंडिया आक्त, इंप्लिमेशन अप इस आक्त व स्टेश्च में अफ दुवाल चॉन्रोल, ये रेटेटर वार्टिकल एग्जुटेंट्स विड चार्च अब्रोल, बाट ये वयर पॉलिट्यकली शुपरिटेंट अट, इंपॉर आट अटूल, तो बैसिकली आमी कही आकाई हुगल ये 1784 अचाह, शारे, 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 श प्रिफिकरल इस्पर्टेंट लुक्ष न्युर्टेंपर इंडिया थे पॉब्लेटी आसी कॉब्लेट गयीद जैम्स अक्स प्रिफिकर आख अवरे टीन बीने तेट प्रिफिकरल पॉलिख तुम्हरे ग्जट इपधी आख द्यानरी आख थिकरलीड गजद में विल्टेंग 56 that encouraged the growth of newspaper in the country the treaty of Mangalore was signed at the end of treaty of Mangalore was signed at the end of treaty of Mangalore ended with the signing of treaty of Mangalore in 1784 lack of resources uncertainty of the attitude of Marathas the presence of French fleet on the Cormundal coast and the some other consideration force of English to peace the treaty was fallout of a peace between French and the English fast decisive military success of East India Company in India is marked by the fast decisive military success of English East India Company in India the victory at the boxer was solely due to the super military military power the defeat of confidence as inheritance of the defeat of Indian army on the state organization which one of the following war was ended with treaty of Madras treaty of Madras kudha jodhi di dekhi ba kou war end hei thi la treaty of Madras ro jodhi di dekhi ba sign pore pore so bode ekuda ko phalo se bhuji rakhiya dhokkar jitwal aapano kong direct question pachar chi that is fast Mohishur war was ended with treaty of Madras and the fast anglo Mohishur war he has paved yes indecisive and ended with a peace treaty in 1762 iya hu chhi first second and no either only yes jodhi di dekhi katikated the treaty which provide the exchange of prisoners and mutual reinstitution constitutional conquest mein iya implementation nahi tila ka ka apan ko dhari paribaya next one who was appointed as the deputy divan of Bengal by Robert Clive after Allahabad treaty deputy divan area of Bengal by Robert Clive after Allahabad treaty johar okay okay yya thilet dhkandu question ura bhoot di important and pura ame kohi paribay normal books are joh question rhoj chit tato different question rhoj chit tato different question rhoj but yya aapan by help kori ba Allahabad treaty pare Mohamad Raja Khan was appointed deputy divan of Bengal by Robert Clive after Allahabad treaty for the exercise of divani function the company appointed two deputy divan Mohamad Raja Khan of Bengal and Raja Sitab Raya from Bihar Mohamad Raja Khan also acted as deputy divan of deputy subedar who among the following governor general formed the triple alliance against Tipu Sultan Tipu Sultan ko agnes re jodhi triple alliance ame kohi paribaya kye initiate korethi lhe chot chodhi in choda but bholas se jani rokkandu jittho bholai thhi aapan ko direct question aapan ko pachari thai and ye important one triple alliance ee jauci jodhi aakko ame direct nai paribaya yes Lord Cornwallis Lord Cornwallis formed the triple alliance for what that is Tipu Sultan the English the Nijam and the Marathas enter into the triple alliance the war against moisture was carried out in three campaigns the first under meadows provide decisive the other two campaigns were lead by Cornwallis himself okay who among the following joined mughal emperor thil a and was defeated by the british and yes at the battle of boxer so ye aakko ame koi paribaya sahalam sahalam to mughal emperor thil a joined mirkashim and sirajdulla in declaring war upon English East India company and was later defeated by the british at the battle of boxer which one of the following indians was appointed as deputy divan of Bihar co-indians koo ame koi paribaya deputy divan of Bihar bhavari appointment dhya jayethe laan question suda jethi ki important shethi ki apanamane jani rukhya dharkar raja sitab raja sitab raya was appointed as deputy divan of Bihar for the exercise of divani function and the company appointed two deputy divans mohammad raja khan from bengal and raja sitab raya of for Bihar who founded the independent state of audh independent state ame jayethe ki ba kahan ka dhwara establishment kada jayethe kala sahajudullah asafadullah ayind ame koi paribaya ni hai de safadhu jung ya sadaat khan who founded the independent state of audh independent state of audh kada jayethe ki ba sadaat khan founded the independent state of audh sadaat khan was popularly known as buran ur mulk and he had joined in conspiracy against saadi brother later driven out the court he was promoted to found a new independent state okay sadaat khani is written sadaat khani the treaty of ame jayethe khan was signed with the british of peace with the british by पेशवा क्या में कोई परिवा जो आमीड रिटिटी अभी साइन जदी देखेबा इंपोर्टन ट्रिटी उडा इखेगीनक यहा रिलेटेटेटि आपने को कोस्टिन पुश्चिन पूच्छे रिथाएं तो सिये जावसने हमरा बाजिराव टू जो दिटीटीटीए वसाइन with British by Peswa Bajirao too and the treaty brought the company into definite relationship with the formal head of the yes Maratha confidences the treaty of Vassain described as a treaty with yes Sipar wondered with the feelings of of the other Maratha leaders. During whose tenure did the incident of the black hole take place? black hole tragedy in which time? Mirjapar, Mirkashim and Aliwardi Khan Sirajdullah. The black hole tragedy in which time was the same. Black hole tragedy in which time was the same. Sirajdullah time was the same. So, the night of 20 June 1756. When was the treaty of Ali Nagar signed? Treaty of Ali Nagar. 1756, 1757. Yes, February, September or February, April. Ali Nagar. The treaty of Ali Nagar was signed and the treaty of Ali Nagar was concluded between Sirajdullah and Lord Clive. The Nawab was forced to sign the treaty of Ali Nagar on 9th February 1757 wherein all the demands of English were yes considered and the Nawab was asked to restore the rights and immunities of the company and the DA compensate them from losses they have suffered in war. Which one of the following had drafted by the Hindu Widow Remarriage Act? Who of the following had drafted by the Hindu Widow Remarriage Act? जुमने को आमे कोई परिवा अलाया रखा हुथ ले तो तो तांको पाहिए आमे जुदिके गोवर्मेंट. लोट डिलहाउसी बहुदिगड़या. Who among the following was started the Public Work Department in 1848? 848 कता जुदि रिखिया PWD Works. धनरोखिया दर्कर और भुजिया दर्कर देत्वलेटी आपड़ूंको डारेट दूची. PWD वार्क है लामने यामें कोही परिवा, सें लोट देलहाउसी इक वेपरिवा, देलहाउसी प्रेटेज पूब्लीक वार्क दिकाड़ूंको डारेट और जुदियाद और एंट रूट्टेज आपड़ूंको ड़ूची. 1854, many bridges were constructed by modernizing the PWD and led the founders of the engineering service in India. देखिर कुंदू, आई एस engineering service इंडिवस कुरिथे ले इंडिया रडे लाऊ सी. Maratha signed the Treaty of Salvae in 1782 with the English and the entails of देखिर कुंदू, the Treaty of Salvae आमे कोही परिवा Marathas मने sign कुरिथे ले, तो ये आमे कोही परिवा, ये सिंधिया. Maratha signed Treaty of Salvae with the English and the entails of सिंधिया. The treaty established the status of Q-Anglo-Maratha relation through the material gains of English from the treaty were not very impressive. It gave them peace with Marathas for 20 years and the time which is needed by the British to con, yes, concretion for the fund, especially in Moishud. In the permanent settlement, the share of Jomindar, permanent settlement रे, Jomindar उनको share के थिला, 1 4th, 1 6th, या, आमे कोही परिया, 1 11th, या, हाब थिला, total. The permanent settlement, the share of Jomindar, एडिया में जदी देखिया हुजिबा, 1 by 11, the Jomindar were required to pay 89% of what he received as a land revenue to the government and retained 11% with himself for his service. The Raudhari settlement of Madras was introduced by, The Raudhari settlement को था, जदी देखिबा, ये कहां को दोरा, आमे कोई परिया, इंटर्ड्यूस करा है थेला, Cornwallis, या, Wingate, या, आमे कोई परिया, Clive आसी ले, या, मुर्नू, एगुड़ा, आपण मने, आरेट, मुर्ने रखिया दरकार, रaudhari settlement को था, जदी देखिबा, ये, आमे कोई परिवा, बाई, Thomas मुर्नो, ये, लोड मुर्नो, ये, रेबिनियू सेटिल्मेंट वास डॉन डारेली, विद द रियोड्स, रियोड्स कोई ला मने, जो मने, रोहीले, चासी, तांका बनाग पैं, बर्दो, गोभर्मेंट, रिटेंड द राइट, टू, ये, अन्हांस, आयन्ड, लैंड, रेबिनियू, आटेब विल, रोधारी सिस्टम मुर्नों को द्वारे कोराज जाई थिला, वीच वान दो, फोलोईंग सेटलमेंट, डीड, कॉमप्राइज, जो मिन्दार, आज, मिदिल्मेंट, टू, कोलेक्ट, रेबिनियू, ये, विदुर, कोड़ा, जानी, रोखंदू, को सिस्टम, रे, एमिन थिला, कि जो मिन्दार मने, मिदिल्में थिले, ले, ले, रेबिन to the East India Company for the acquisition of Nabhaf Sheep of Bengal by Mir Kasim in 1760. तो ये, आपनमाने समसे जानी रोखंदू, तो ये, एस, बुर्द्वान, मिद्धनपूर, and Hooghli, were the district of Bengal, whose revenue administration was transferred to the East India Company for the acquisition of Nabhaf Sheep of Bengal by Mir Kasim in 1760. कि, who among the following was the advisor of Lord Cornwallis in his judicial reforms, judicial reforms रे Lord Cornwallis करो, advisor के थिले, तो ये, जुसन दी, Sir William Jones, who was a judge and a great scholar, civil and criminal courts, were completely reorganized, ये थिला, तांको टाइम रे, and it was work of judicial recognition को जायता है, judicial reforms, Sir William Jones, was the advisor of Lord Cornwallis in its judicial reforms, in which one of the following regulations declared the custom of Sati, याज, illegal, ब्रिटिस को टाइम रे, को रेगुलेशन ने आमे कोई परिया, डिकलार करा जे थिला, स्वति इस ए इलिगल प्राक्टिस, बहुदि बढ़िया, याज आको बन भला से बुचिर रखिया तरकार, याज, याज, रेगुलेशन आक्ट, अमे कोई बरिबा, ने त्याबरे, 27th, uh, of 1829, बेक्लार्ब दधानी इलिगल, बंधिगम बिकम्दार, इग्नेस, and it is formulated in his regulation that is yes 27 on 4th December 1829 prohibiting the practice of sati those who practiced sati were made libel for punishment by law of court and accessories to be crime the regulation was extended to the madras and Bombay presidency in 1830 who started the socio-religious organization and its appended journal ततो बुधी नी देखन्दू ततो बुधी नी सभा and its appended journal ततो बुधी नी को ता जोड़ी रिखिया उजवार आमोन राए राधागान देव देबंदरनाथ टागोर द्वारकनाथ टागोर यह किछी अलगा देबंदरनाथ टागोर स्टाटेड देखन्दू रिलिजियोस अर्गानाज़ेशन ततो बुधी नी सभा and its appended journal ततो बुधी नी बिपोर यह समय जोड़ी के देबंदरनाथ जोइंड देबंदरनाथ जोइंड बुधी नी सभा कोलकाथ तबुधी नी सभा लेटर नोन अस ततबुधी नी सभा अब्जेशन देबंदरनाथ नी सभा वेर टो एंक्वरेश रिलिजियोस इंक्वरेश एंड यह सिम्नेंट अबसेंट अपनिश्या वो मिन्हें वोव्य ओ सकती है वो एंक्वरेश रिलिजियोस तैड रिलिजियोस पीशन खेशेंट थे जोगाइट तो पीस अपिनेश थे जोगाइट पीस अपिनेश व्युवाज दर रिबेलियन ओफ दैज येज फ़र्जी रिबेलियन, फ़र्जी रिबेलियन न जो धी देखिएवाज लीडर कीए थिले, एगड़ा आपनमाने भल्लोसे टीके मनेरों चाश्टा कानतू नोले आपनमा लेकिरो कान्दू, दैज आमें कोई परिबाद येज वे आट दी दो इंडिया आक्ट 5 अफ 1843 मेड इलिगाल इंडिया आक्ट 5 1843 रे कोट अगु इलिगाल विली आमर कोया जैतिला या इलिगाल विली आमें कोई परिभा दसे इदिया जैतिला सलेभरी गोलासे मने रक़ंद थunt आद आककोआपनमनी जानियौ चसथा कुटंद थू. पर्मनेंट सेटिल्मेंट आमें जोदी देखिबा काहां को टाइम रे इतला और युदा भलो से मनेरोखिया दरकार यह उसंदी लॉर्ड कर्नुमलीज आज दरकार माने जानि रखेंत होँद फारे इसे मनेरोखिया एक पर सेटिए यह उन्हाँ जोदी देखिबा राजा रामुन रॉन राय केपा इस्टरलिशमन कुर्तिला समस्ते आपन मने जानी रख कुंदू, that is 1828, he founded ब्रह्मो समाजी in order to institutionalize his idea and mission which aimed at political upliftment of message through social reforms and that extent can be said to be a national understanding. In India, among the following location, the Doge established their earliest factory, Doge मने तंगर earliest factory, Surad, Polikot, Kochid ये कासिम बजार, देखिरो कुंदू, Doge मने, first of all, Kochid ने, the battle of Vandivas was fought between British and the French, merchants of the Doge East India Company, first established themselves in Doge, Karmondol, notable Polikot, as they were looking for textile to exchange with the spices they traded in the East India. तो वेसे यहले आमे कोई परिया, Kocheny is the right answer. Who of the following lead the army of East India Company in the Battle of Boxer, 1764? Who among the following lead the army of English East India Company in Battle of Boxer? Battle of Boxer जो United Alliance इतला, से कहां को एगनेस्टे आमे कोई परिवा आजा इतला, तो आको आमे कोई परिवा, A is the right answer. Hector Murno lead the army of East India Company in the Battle of Boxer in 1764. The combined army of Mir Qasim, the Nabab of Ood, Sahalam II were defeated by the English forces under Major Hector Murno at Boxer. Yes. Who was the father of civil services? Father of civil service कोई मने, डारेट इवड आपन मने, बुछी रखिया दरकार और जानिया भी दरकार जेतो लेठी आमे, डारेट कोई चे अंड यामे वी से रामे दिसकसन गोरुचे. Lord Cornwallis. Lord Cornwallis was the father of civil services. The term civil service was used in the first time by the East India Company to distinguish its civilian employee for the military counterparts. Lord Cornwallis started the civil services in India to effectively administer both British territories in India. The first English man to acquire the knowledge of Sanskrit, the first English man to acquire the knowledge of Sanskrit, who British और स्थिले, ये की English उपरे तांकर जोदी रेखिबा, पकर बॉले थिले, ये English उपरे ये Sanskrit भी स्थिले. तो इधिया में जोड़ी देखिया हुँ जिबा, C is the right answer, that is Charles Wilkins, he encouraged by Warren Hasting to study with the pundits of Advanaras. Which one of the following had received the title of Jagat Seth from Mohamad Saha, which of the one of the following had received the title of Jagat Seth from Mohamad Saha, that is Phate Chand had received the title Jagat Seth from Mohamad Saha. Phate Chand was adopted the son of Manik Chand, he obtained the title Seth from the Emperor, Pharuk Sihar Mohamad Saha, besuade him the title of Jagat Seth. Who of the following led the fast rail line in India? Fast rail line आमें जोड़ी दिखे इंडिया रे, की establishment गोड़ी थिले? एड़ी आमें समोसे जानी चे, that is the De La Housie in 1853 from Bombay to Thane, railways where fast introduced to India in 1853 from Bombay to Thane. आजरो सेक्षोन एटीगी थिला, गुड़ाएं को सिंसा जाजिया में प्राय कवर आप करी ने ले, तो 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 ट्राय करों तो आपन मने आको रिभाइच करी है पाई, और जो मने फास्ट पार्ट देखी रोखंदू, और जो दी ओपी एसी रे आपन मने सुस्क्रे करी हमें दी क्लासेस पाईया को चाहूं सुंदी, पुरा स्ट्रॉक्चुर हुए रे क्लास पाईया को चाहूं सुंदी, तो इसी टी आपन मने प्लॉस रे कोड यूज करन दो अमी और टेन, यह मते कॉंटक्ट करी पारिवे, 9090019332 रे, नेक्स्ट ग्लास रे देखा आबा सदीक परजन धन्याबाद, जाहिं